तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, मैंने एक calculator बनाया है अपने powerpoint पे, यह कैसे काम कर रहा है, यहाँ पर लिखता हूँ मैं 45 minus 5 is equal to, देखिए आपको यहाँ पर दिखा दे रहा है, clear करता हूँ मैं, मान लिखता हूँ 700 divided by 7 and is equal to result आ गया, फिर से clear करता हूँ, मैं यहाँ पर लिखता हूँ 56 into 8 and is equal to करता हूँ और आपके सामने result आ गया, यह fully functional एक परकार का calculator है, जो powerpoint में बनाया गया है, developer tap का استعمال करते हूँ, अगर आपको भी इस तरीके का developer tap का استعمال करते हूँ, calculator बनाना है powerpoint में, कैसे बनायेंगे, step by step में आपको बताऊंगा, and trust me, यह बहुत ही easy tutorial होगा, बहुत ही simple बाशा में मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा, तो चलिए करते हैं अपना video start, और देख application को open कर लेता हूँ, मैंने यहाँ पर open कर लिया है, open करने के बाद menu पर जाऊंगा, और यहाँ से blank presentation ले लेता हूँ, तो यह blank presentation हमारा open हो गया है, आपको इस तरीके का अगर calculator बनाना है powerpoint में, तो उसके लिए सबसे पहले आपको developer tap को on करना है, मेरे case में मैंने on करके रखा तो वो देख लिजे, उसके लिए आपको file पर जाना है, and then options पर, इसके बाद आपको customize ribbon पर जाना है, और यहाँ पर आप देखेंगे side में, आपको जितने भी tabs आपके home panel पर दिखाए देते हैं, वो सारे यहाँ पर दिख रहे हैं, अगर developer ना दिखाई दे रहा होगा, इसका यहाँ से जो boxes हैं, इनको मियाँ से हटा देते हैं, अगर आपको अपना calculator का background design करना है, तो आप design टैप पे जाकर, आपको background जैसा भी रखना हो, आप वो रख सकते हैं, अगर आपको इसका side change करना है, तो वो भी आप कर सकते हैं, चेंज करने के लिए यहाँ से मैं, माले जब 4-3 कर ratio ले लेता हूँ, चेलिए, यहाँ से यह, तो हमारे पास अब 4-3 कर ratio आ गया है, background कैसा रखना चाहते हैं, आप वो भी रख सकते हैं, तो यहाँ से अगर मैं कोई background ले लेता हूँ, माले जी यह लेता हूँ, तो हमारे साबने background आ गया, अब basically हमारा main काम start होगा, सबसे पहले हम दो text box लेंगे, यहाँ से मैं पहले text box पे जाओंगा, और यहाँ से text box draw करूंगा, enable, active x, करते वे यहाँ से मैंने text box को enable कर दिया, आप इसका size अपने हसाब से adjust कर लें, आपको जैसा भी चाहिए, छोटा बड़ा, तो यह हमारा text box 1 हो गया, अब मैं control बटन दबा के रखूंगा, और इसी को duplicate कर लूँगा, हमारे दो text box आ गए, text box 1, text box 2, अब आपको चाहिए buttons, चिनकी through आप इस calculator को control करेंगे, मैं थोड़ा से इसको slide कर लेता हूँ, that's it, चलिए, अब हम जाते हैं यहाँ पे command buttons में, click करूंगा, और यहाँ से एक बटन को track करूंगा, यह हम बटन बन गया, ठीक है, size आपने हिसाब से adjust कर लें, अब यहाँ से control button दबा के रखेंगे, duplicate, again duplicate, again duplicate, 4, and recall कर लेते हैं, चलिए 5, ठीक है, size थोड़ा adjust कर लीजेगा, या फिर मैं ऐसे करके adjust कर देता हूँ, यह बन गया आपके, ठीक है, अगर आप चाहें, तो अभी फिलाल इन पे editing कर ले, आप symbols को add कर ले, जो भी चाहते हैं, तो उसके लिए click करें, and then आपको properties पे जाना है, यहाँ से जहाँ side में command button लिखा रहेगा, मैं एक बार आपको scroll करके दिखा देता हूँ, इसको थोड़ा आपको वहाँ पे जो भी symbol add करना हो, add कर दे, मैं one कर देता हूँ, अगले बाले पे click करूँगा, सेम चीज़, यहाँ से command button हडाऊँगा, और उसके जगरे पे मैं दो लिख देता हूँ, चल यह हमारा structure design हो गया है, अब basically हमारा main काम होगा, अब हमें क्या गरना है, हम इनके लिए commands लिखने हैं, quotes लिखने हैं, तो लिखने का तरीका बहुत आसान होगा, difficult नहीं होगा, यह text box 1 था आपका, यह text box 2 है, सबसे पहले 1 पे double click करिए, and then यहाँ पे आपके सामने एक तरी लिखना है, आपको यहाँ लिखना, if text box 1.text is equal to empty, यहीं खाली, then enter press कर दे, enter press करने के बाद आपको क्या करना है, आपको जो text box 1 होगा, 1.text is equal to, आपको उसका मान 1 कर देना है, ठीक है, अब यह मैं आपको करके दिखाऊँगा, अब यह कैसे काम करेगा, अगर ऐसा नहीं होगा, तो हम else दबाएंगे हाँ से, और else के लिखेंगे, text box 1.text is equal to, अगर वो खाली नहीं होगा, तो text box 1 का जो main value होगा, वो तो रहेगा ही, तो मैं यहाँ से text box 1.text, इसके साथ-साथ, and आपको one और उसी के side में add कर देना है, interface करेंगे, और आपको यहाँ पे end if लिख देना है, and that's it, अब यह कैसे काम करेगा, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, इतना करने के बाद, यहाँ पे ध्यान से देखे, मैंने text box 1 जो यहाँ पे है, खाली होगा अगर, तो वहाँ पे one भर जाएगा, अगर खाली नहीं होगा, तो जो भी value होगी, उसके just बगल में one लिख जाएगा, यह मैंने लिखा है code में, मैं आपको run करके दिखाता हूँ, यह कैसे काम करता है, म उसके लिए पहले मैं double click करूँगा, और इस पूरे के पूरे process को यहाँ से में करूँगा copy, control and c, आप मैं क्या करूँगा, cut करूँगा, अगली वाली button पे double click करूँगा, और same cursor है, आपका वहाँ पे paste करें, और बस जहाँ पे one है, उसकी जगे पे two कर दे, that's it, और कुछ नह इस तरीके से आपने almost सभी buttons को code कर लिया है, copy paste कर करके, अब आपको c button को code करना है, कि जैसे आप इस पे click करें, तो दोनों clear हो जाए, यहाँ से text boxes खाली हो जाए, तो double click करें, and simply बस आपको वहाँ पे type करना है, text box one dot text is equal to nil, यानि खाली, enter, और जो text box two होगा आपका, dot text, वो भी आपका खाली हो जाएगा, ठीक है, चलिए, अब हम देखते हैं कि यह properly यह buttons काम कर रहे हैं या नहीं, हमने यहाँ पर जितने भी mathematical operations थे उनको छोड़कर, is equal to symbol को code नहीं किया, बागे सारी के सारी हमने code कर ली हैं, अब देखते हैं यह काम कैसे करेगा, तो मैं यहाँ से click करूँगा, और यहाँ से देखिए, मैं जो भी press कर रहा हूँ, वो हो रहा है, अगर मैं clear पर click करूँगा कुछ basic variables, जो global variables हैं, आपको वो declare करने होंगे, चुक्कि आपको यहाँ पर mathematical operations करने हैं, तो उनके लिए, उन variables के जुरुत पढ़ेगी, तो उन variables को declare करने के लिए, आपको simply क्या करना है, माले जी मैं plus button को ही code करता हूँ, तो मैं double click करूँगा यहाँ पर, and then double click करने के बाद, स करनी है, तो देख लिजिए, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, dim first num as double, यानि एक number होगा, फिर dim second num as double, यानि एक number का दूसरे number से हम process कराएंगे, ठीक है, और क्या होगा, result आएगा, तो यहाँ से मैं करूँगा, dim result as double, यहाँ से आपस में process करेंगे, तो result बनेगा, ठीक है, तो यहाँ पर हमने तीन variable डिकलेर कर लिए, चौथा होगा आपका dim operation as string, यह चार variable हो गए आपके, जोकि डिकलेर करने ही करने है, ठीक है, अब इन चारों का use करते हुए, mathematical operation अपना कर सकते हैं, चलिए, यहाँ से मैं cut करता हूँ, फिर से मैं cut करता हूँ, और अब मैं फिर से plus button पे click करूँगा, तो हमारा cursor आ गया, हमने चार variables डिकलेर कर दी है, अब मैं क्या चाहता हूँ, जैसे ही कोई plus button पे click करें, तो जो text box 1 की value हो, वो text box 2 पे चले जाए, plus के साथ, तो क् सीदे लिख दीजे, इफकी जरूरत ही नहीं है, आपको यहाँ पे लिखना है, text box 1 dot text, ठीक है, और यहाँ से पहले आपको लिखना है, जो text box 1 का मान होगा, वो first num का मान हो जाएगा, तो यहाँ से मैं लिखूंगा, first num is equal to text box 1 dot text, यहाँ जो text box 1 का मान होगा, वो ही first num हो आप यह समझा लिए जिए text box जो 2 होगा आपका 2.text is equal to चाहे तो आप यहाँ पर first num कर दे या फिर आप चाहे तो आप text box 1 कर दे यह नीचे की value के उपर चली जाएगी मैं आपको करके दिखाता हूँ तो चलिए मैं यहाँ से कर देता हूँ first num sorry space नहीं देना आपको जैसे लिखा हूँ वैसे ही लिखना है वो end यहाँ से मैं end लगा देता हूँ और आपको क्या चाहिए था आपको inverted comma गेंदर यहाँ पे plus तो मैं plus symbol लिख देता हूँ and inverted comma close कर दूँगा ठीक है इसके बाद और interface करिए and इसके साथ साथ आपको यहाँ पे क्या लिखना है आपको लिखना है यहाँ पे the text box one dot text होगा वो खाली हो जाएगा that's it इसके बाद आपको एक चीज़ और चुकि plus symbol का use आप operation के लिए भी करने वाले हैं तो यहाँ से आप लिखेंगे operation is equal to inverted comma के अंदर आप plus लिख देंगे that's it इसके बाद मैं इसी को पूरा copy कर लेता हूँ यहाँ से ctrl c और पहले मैं आपको काम दिखाता हूँ यह काम कैसे करता है तो यहाँ से मैं क्या करूँगा मैं फिलहाल slide show पे जाऊँगा और यहाँ से आपको दिखाता हूँ one, two, three जैसे मैं plus पे क्लिक करूँगा तो जो text box one का मान होगा वो text box two का मान हो जाएगा plus symbol के साथ देखिए it's working चुकि हमारे command ही कुछ ऐसी थी मैंने का जो text box one का मान होगा वो first num का मान हो जाएगा और इसके साथ सा जो first num होगा वो हमें ले जाना है text box two पे और बगल में हमें add करके हुए आपको plus symbol add करना था इस तरीके से आप बाकी के भी कर लेंगे जो भी आपके symbols बचे हुए last में सिर्व आपका is equal to symbol बचेगा उसको कैसे code करेंगे वो भी मैं आपको बताता हूँ तो चलिए मैं यहां से minus को code कर लेता हूँ कर दिया अब आपको plus symbol को हटाना है उसके जगे पे minus करते जाना है that's it अगले वाले को कर लेते हैं यहां से paste करेंगे and paste करने के बाद आपको यहां से multiply और उपर भी multiply अब लास्ट बचा है आपका divide and is equal to तो यहां से मैं divide कर लेता हूँ पहले divide and divide that's it आपका almost काम हो गया है अब बाकी के सारे symbols काम करने लगेंगे चलिए मैं आपको चेक करा देता हूँ तो मैं यहां से जाता हूँ slide show पे और clear करता हूँ पहले अब इसके बाद मैं 1, 2, 3 minus 7, 8, 5 अब हमें is equal to करते हैं और इसका symbol निकालना है मान निकालना है तो कैसे निकलेगा वो भी देख लेजे बाकी के सारे के सारे बटन से हाँ पे काम कर रहे हैं हमें सिर्फ is equal to symbol को code करना है यहां से मैं clear कर लेता हूँ चलिए अब आपको इसके लिए लिखना है commands डबल क्लिक करिए अब यहां पे आप क्या लिखेंगे थोड़ी सी process थोड़ी सी लंबी होगी लिकिन आप आसानी से इसको समझ पाएंगे तो लिखना स्टार्ट करिए सबसे पहले आपको यह लिखना है जो text box 2 command होगा वो हो जाएगा आपका क्या num second च्योंकि text box 1 command आपका num second हो जाएगा num first तो आप अलड़ी दे चुके है जो इस समय text box 2 पे है तो क्या करना है मुझे यहाँ सबसे पहले लिखना है text box 1.text ठीक है यह क्या हो जाएगा हमारा यह हो जाएगा हमारा num यह second num चलिए second num is equal to हमने कर दिया अब हमारी main process स्टार्ट होगी enterprise करेंगे सबसे पहले condition लगा यह if जो operation है हमारा अगर is equal to inverted comma के अंदर प्लस है ठीक है then क्या करना है हमें result निकालना है result जो क्या होगा first num को second num से जोड़ना है तो मैं यहाँ से करता हूँ first num plus second num ठीक है यह करना है आपको इसके लावा जो text box 2 है उस text box 2 के मान को हटाना है उस किस तरीके से दिखाना है आपको वो देखे तो मैं यहाँ से लखता हूँ text box to dot text is equal to यहाँ पर क्या दिखाना है आपको first num दिखाना है तो यहाँ से लिखिए first num इसके बाद फिर यहाँ से end के symbol लगाईए और आपको plus symbol दिखाना है तो यहाँ से plus symbol लिख दीजिए फिर end लगाईए and then आपको दिखाना है second num फिर से end लगाईए और इसके बाद आपको equals to का symbol दिखाना है तो equals to का symbol लिख दीजिए and फिर यहाँ से end लगाईए और last में आपको result दिखाना है तो यहाँ से result लिख दीजिए ठीक है that's it done इसके बाद आप यहाँ से इंटरप्रेस कर दीजिए और आपको इंटरप्रेस करते वए क्या लिखना है यहाँ से आपको सबसे पहले यहाँ से लिख दीजिए end if and पहले आप इतना अगर रन करके देखना चाहा है तो देख सकते हैं तो एक पर सेम चीज आप दुबारा से कॉपी कर ले और यही ऑपरेसन आपको दुबारा से रिपीट कर देना है तो मैं यहाँ से फेस्ट रिपीट कर लेता हूँ सेम चीज ctrl c करूँगा और यहाँ से आपकी बार मैं लिखूँगा इंटरप्रेस करते हुए यहाँ से minus symbol ठीक है अगर operation minus वाला होगा तो सारी process minus की ही होगी तो आपको यहाँ से minus कर देना है निफस नम से second नम घटेगा ठीक है एंट देन यहाँ से आपको symbol change करना है that's it आपका almost काफी सारा काम होगे है अगर आपको अभी demo देखना है तो दो बटने हमारी फिलहाल काम करेंगी चले दिखाता हूँ मैं मैं यहाँ से slide show करता हूँ यह आगया आपका अब यहाँ से मैं 123 प्लस 745 और जैसे मैं equals to पे क्लिक करूँगा आप देख लिजी यहाँ पे काम दिखा रहा है आपका नीचे वाले को आपको क्या दिखाना था अगर आपको यहाँ पे यह result दिखाना है तो आपको इसके लिए declaration करनी होगी वो कैसे करेंगे तो मैं simply फिर से इसे equal to symbol पे जाऊँगा और यहाँ से जो भी हमने commands लिखी दी मैं वहाँ पे पहुँच गया हूँ अब ही मैं क्या करूँगा प्लस वाले पे ही यहाँ से यहाँ पे मैं इंटर प्रेस करूँगा और यहाँ पे मुझे text box one dot text में अब result दिखाना है चुकि मैंने वो quote नहीं किया था तो नीचे मैं यहाँ से result लिख देता हूँ result r e s u l t result ठीक है sorry result और यही मैं दुबारा दूसरे वाले पे पेस्ट कर देता हूँ चुकि मैं text box one पे result ही प्रिंट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से यहाँ पे वो भी पेस्ट कर दूँगा अब फिलहाल यह काम करेगा ठीक है अब मैं इसको दुबारा से copy कर लेता हूँ else if से ठीक है और तीसरी process लगाता हूँ control c करूँगा and then यहाँ से मैं enterprise करूँगा and then हमारा तीसरा फिर से आ गया तो सेम चीज़ पहले आपको क्या करना है आपको symbols को change करना है ठीक है तो यहाँ से मैं तीसरा वाला symbol लगाता हूँ multiply का multiply हो गया हमारा ठीक है यहाँ से हम दोनों numbers को multiply करेंगे यह multiply हो गया हमारा ठीक है यहाँ से multiplication हम दिखाएंगे and that's it अब बचा है चौथा वाला तो आप वो भी कर दीजे तो मैं यहाँ से फिर से interface करूँगा और यहाँ से मैं क्या करूँगा अब चौथे वाली commands को ठीक करूँगा तो यहाँ से अब minus के symbol चुकि मैंने copy किया हुआ था को मैं divide करूँगा यहाँ से फिर से divide करूँगा and then यहाँ से मैं divide का symbol add करूँगा almost work done ठीक है अब इतना करने से आपका काम हो गया है last वाले में अब चाहें तो else if ना लिखते सिर्फ else लिख देते तब भी आपका काम चल जाता चलिए अब देखते हैं यह कैसे काम करेगा fully functional है या नहीं अब यह fully functional होगा आपका मैं दिखाता हूँ मैंने यहां से print किया पहले मैं इसको दिखाई रहा है आपको clear कर देता हूँ अब देखिए through 1 3 minus 7 and 5 is equal to देखिए दोनों में से 75 गटा करके 138 उपर आया है और 138 नीचे भी आ रहा है आपका clear करिए सारे symbols काम करेंगे 35 minus 6 is equal to clear करते है 600 ओ ओ मैंने 0 button code नहीं किया है and that was my mistake but same तरीके से आप 0 button को code कर लेंगे अगर आप चाहें तो मैं code करके दिखा देता हूँ आपको चलिए जैसे यह आपका symbol था मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ और यहाँ पर हमें एक बटन चाही होगा तो यहाँ से मैं किसी भी बटन को copy कर लेता हूँ like इसी को and then यहाँ पर मैं developer tab पर जाओंगा properties पर जाओंगा और इसको मैं 0 कर देता हूँ ठीक है तो मैं यहाँ से 7 को हटा कर 0 कर देता हूँ मैंने ध्यान नहीं दिया starting में और 0 बटन कोड करना ही भूल गया था अब इसके लिए command लिखनी होंगी आपको तो double click करें और यहाँ पर command लिख दें तो command क्या थी? वही command है आपको if text box one dot text खाली है, empty है then जो text box one होगा वह हो जाएगा आपका 0 ठीक है? otherwise अगर ऐसा नहीं होगा तो else में डाल दिजिए जो text box one होगा अगर वह पहले से भरा हुआ है तो पहले वह आ जाए text box one ही जो मान हो उसका text box one होना चाहिए था, sorry text box one dot text and और बाद में आ जाए zero पहले बाद आपको यहाँ से इंडिफ लिखना था जो कि मैं छोड़ गया था चलिए clear five six into seven zero is equal to आपके सामने result आ गया है तो इस तरीके से आप आसानी से power point में एक fully functional calculator बना सकते हैं उमीद है आपको यह तरीका समझाया होगा और इसके जो counts है, commands है अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको description में लिखके दे दूँगा अगर आप समझेना चाहें तो उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like, channel को subscribe bell icon पे hit बहुत जल मिलते हैं तब तक अपना ख्यार लखिए bye bye and take care